नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे Perth Scorchers versus Melbourne Renegades की टीमों के बीच जो big bash league 2022 dream 11 का मैच खेला जाएगा उसके बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों दोनों टीमों में कंपैरिजन करोगे तो यहाँ पे पर्थ स्कॉचर का जो टीम है वो डेफिनेटली इस वाले मैच में फेवरेट रहेगा, क्योंकि रेनेगेड्स के पास है ना दोस्तों वो बैटिंग में डेप्थ इतना ज़्यादा नहीं है और इनके पास थोड़े से मिस एंड हिट वाले बल्लेबाज ज़्यादा हैं, जिनके चलने के चांसेज इस वाले विकेट पे थोड़े से कम रहेंगे, क्योंकि मैच जो है वो पर्थ के स्टेडियम पर खेला जाएगा जहाँ पे पेसर को एक्स्ट्रा एडवांटेज रहता है और रेनेगेड्स टीम के पास जो बॉलर्स हैं उसमें भी कोई ज़्यादा क्वालिटी वाले विकेट टेकिंग ऑप्शन आपको नहीं दिखेंगे। इस वाले मैच में कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग के लिए बेटर पिक बन सकते हैं, किस प्लेयर को रोटेशन में एज ए ट्रम्प कार्ड के रूप में ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, पूरा डेप्थ के साथ एनालिसिस इस वीडियो मिलेगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों की फाइनल टीम आपको मिलेगा टेलीग्राम में। ये अपना टेलीग्राम है, यहाँ पे ज्वाइन करने के लिए करना क्या है कि सीधा नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहाँ पे आपको एक लिंक दिखेगा ब्लू कलर का, उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम से ज्वाइन कर लीजिएगा, या फिर दोस्तों सबसे ऊपर जो पिंड कमेंट है वहाँ पर भी मैंने लिंक डाल दिया है टेलीग्राम का, सीधा जाके डायरेक्टली वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हो। एनालिसिस सेक्शन में आते हैं तो मैच जो है वो दोस्तों fifty second number match Big Bash League 2022-23 का ये रहेगा। पर्थ स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया में एक बजकर पैंतालीस मिनट पे दोपहर के समय मैच स्टार्ट होगा। रिसेंट में जो इस सीजन में मैचेस खेले गए हैं वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे होंगे। पेसर गेंदबाज को यहाँ पे हर मैच में देख सकते हो बहुत सारी विकेटें मिली हैं और इसके अलावा यहाँ पे बैट्समैन है वो कभी कभार यानी कि आठ में दस में से केवल दो मैचेस में बैट्समैन आपको अच्छा करते हुए दिखेंगे, अदरवाइज यहाँ पे पेसर गेंदबाज हैं उनका डोमिनेशन रहता है। तो जो पेसर गेंदबाज उनमें से आपने कैप बीसी ट्राई कर सकते हो। पर्थ स्कॉचर का टीम जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा इनिशियली बेटर लग रहा है इस वाले मैच में, तो उनके जो पेसर हैं जो डेथ में बॉलिंग डालते हैं वो आपके लिए बढ़िया कैप बीसी की चॉइस रहेंगे। बात कर लेते हैं प्लेइंग इलेवन की, तो Perth Scorcher playing eleven Cameron Bancroft last के तीन मैचेस से फ्लॉप रहे हैं, लेकिन उससे पहले कंटिन्यू इन्होंने अच्छे रन्स करवा के दिए थे, दो हाफ सेंचुरीज भी लगा चुके हैं और इस टीम के अगेंस्ट में रेनेगेड्स के 29 के एवरेज से बैटिंग करते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे भैया। इसके बाद आते हैं स्टेफन इस्कांजी, लास्ट के दोनों मैचेस से ये भी टोटली फ्लॉप जा रहे हैं, लेकिन प्लेयर्स काफ़ी कंसिस्टेंट है, इनको आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। जो रिस्क टेकर हैं वो अपनी टीम में ट्राई कर लीजिएगा। इसके बाद आते हैं अरुण हरदई, बहुत ही लाजवाब फॉर्म में चल रहे हैं, कंटिन्यू रन बना के दे रहे हैं। इस टीम के अगेंस्ट में फोर्टी टू का एवरेज है, लेकिन तीन मैच में केवल फोर्टी टू ही रन बना के दिए। जहाँ पे ये नीचे बैटिंग करने आ रहे थे पहले उस टाइम की बात है, अभी ये वन डाउन बैटिंग करते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे और कभी भी बॉलिंग भी कर सकते हैं क्योंकि पेसर को यहाँ पे मदद रहता है। इसके बाद आते हैं जोश इंग्लिस, विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा, मस्ट पिक आपकी टीम में, 32 का एवरेज रखते हैं रेनेगेड्स के अगेंस्ट में, नौ मैच में 225 रन और रिसेंट फॉर्म है वो भी अच्छा है, वाइस कैप्टनसी की भी इस वाले मैच में एक बढ़िया चॉइस। इसके बाद अस्टन टर्नर, जिनके ओवर्स भी कम हो रहे हैं और साथ में इतने ज़्यादा विकेट टेकिंग नहीं है, लेकिन बैटिंग से परफॉर्मेंस दे सकते हैं, लेकिन बैटिंग देखिए पाँचवें छठवें नंबर पर रहेगा तो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहते हैं। इसके बाद देखिए निक हब्सन आते हैं, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं। अस्टन अगार, इनके भी ओवर्स कभी भी कम हो सकते हैं और इनके जो ओवर्स कम होंगे वो अस्टन टर्नर आपको डालते हुए दिखेंगे, लेकिन बैटिंग बैकअप दे जाते हैं, सातवें नंबर पे आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे। David Payne, Lance Morris, Andrew Tye, तीनों विकेट टेकिंग बॉलर, तीनों आपको अपनी टीम में कवर करके चलना चाहिए और तीनों ही कैप वीसी की बढ़िया चॉइस रहेंगे। फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड बॉलिंग हो, इन तीनों में से आप अपना कैप वीसी ट्राई कर सकते हो, जो आपके लिए इस वाले मैच में सेफ रहेगा। पीटर हटकदलू को ट्राई करना है तो सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे perth scorchers, तब आप अपनी टीम में रख सकते हो। बेंचेज में और कुछ प्लेयर्स हैं दोस्तों, कोई खेलेगा इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम में दे देंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे मेलबोर्न रेनेगेड्स प्लेइंग 11 की, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, 200 लाइक का टारगेट है, जल्दी से कंप्लीट कर दीजिएगा भाई। इस टीम की तरफ से देखिए जैक फ्रेशर मैकगर्क, मार्टिन गप्टिल आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। मार्टिन गप्टिल देखिए 20-25 रन जाते जाते अपना विकेट फेंक के चले जा रहे हैं। टोटली मिस एंड हिट वाले बल्लेबाज रहेंगे और ज़्यादातर बैटिंग फ्रेंडली विकेट पे इनके परफॉर्मेंस आने के चांसेज रहते हैं, तो शायद मेरी टीम में फिट नहीं बैठेंगे। जै, जैक फ्रेशर मैकगर्क इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है और सामने क्वालिटी पेस अटैक रहेगा, तो इस प्लेयर को भी मैं शायद अपनी टीम में ना कवर करके चलूँ। फिर आते हैं सैम हार्पर, फॉर्म अच्छा चला है, साथ में विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा, तो वहाँ से भी कुछ पॉइंट देने के चांसेस। इस टीम के अगेंस्ट में अच्छा खेलते हैं, 29 का एवरेज है perth scorchers के अगेंस्ट में, यह आपकी टीम में एक बढ़िया चॉइस। नीचे अरन फिंच, जिनका हंट ये सोवा गेम रहेगा दोस्तों बीबीएल का, ये आपकी टीम में बढ़िया चॉइस है और इनका रिसेंट फॉर्म देखोगे वो भी अच्छा चल रहा है। 25 का एवरेज perth scorchers के अगेंस्ट में। जोनाथन वेल्स को ग्रैंड लीग के रोटेशन में ट्राई कीजिएगा, मोस्ट ऑफ द टाइम 20-25 जाते जाते अपना विकेट फेंक दे रहे हैं। मैट क्रिचली जो कि ओवर्स नहीं डाल के दे रहे हैं, अगर ये ओवर्स डाल के देते तो एक मस्ट एपिक रहती, लेकिन अभी केवल बैटिंग डिपेंड पे हम ट्राई नहीं कर सकते इस प्लेयर को, क्योंकि बैटिंग काफ़ी ज़्यादा नीचे है और बॉलिंग दो तीन मैच जो खेले हैं वहाँ पर केवल दो ही ओवर अभी तक डाल के दिए हैं। विल सदरलैंड बैटिंग बैकअप देते हैं और साथ में देखिए 3 से 4 ओवर बॉलिंग डाल के देंगे, बड़ी वाइस कैप्टनसी की चॉइस भी रहेगा, फर्स्ट बॉलिंग करता है तो वीसी आप ट्राई कर सकते हो। David Moody right arm medium गेंदबाज, 4 ओवर आपको कंप्लीट डाल के देंगे, या आपकी टीम बहुत बड़ा ट्रंप कार्ड पिक बन सकता है क्योंकि पेसर को यहाँ पे मदद रहेगा। फवाद अहमद लेग ब्रेक गेंदबाज और एवरेज गेंदबाज, मोस्ट ऑफ द टाइम एक विकेट या विकेटलेस जाने के ज़्यादा चांसेज रहते हैं। नीचे आते हैं टी रोजर्स, ये विकेट टेकिंग बॉलर, इनको आप अपनी टीम में डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा। perth scorchers के अगेंस्ट में 6 मैच में 10 विकेट अब तक ये निकाल चुके हैं। इसके बाद आते हैं कोरी रिची कोहली, जो कि राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी डालते हैं। पिछले मैच में 2 विकेट निकाल के दिए थे, लेकिन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे क्योंकि सामने वाले टीम में ना टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है, वो क्वालिटी बैट्समैन है, तो शायद अपना विकेट जल्दी इतना फेंकेंगे नहीं, तो ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। बेंचेज में ये और कुछ प्लेयर्स को खेलेगा, इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम में दे देंगे। अब दोस्तों हमने हेड टू हेड परफॉर्मेंस देखा है, पिच रिपोर्ट देखा है और कौन सा टीम स्ट्रॉन्ग फेवर रखता है, टीम प्रेडिक्शन देखा है, उसी के बेस पे देख लेते हैं अपना स्मॉल लीग का टीम भाई। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन देखें तो आपको दो प्लेयर्स मिलेंगे, सैम हार्पर और जोश इंग्लिस। दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों का फॉर्म अच्छा चल रहा है और दोनों विकेट कीपिंग से बैकअप भी देंगे, तो दोनों बढ़िया चॉइस हैं, दोनों को अपनी टीम में कवर कीजिएगा। और आप अगर रिस्क लेना चाहें तो सैम हार्पर को ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हो और कोई एक्स्ट्रा पेस गेंदबाज जैसे कि डी मुड्डी हैं, उनको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो।
सैम हार्पर की जगह पे अगर फर्स्ट बॉलिंग होता है रेनेगेड्स का तब, ठीक है। ये विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं, ऊंचे लंबे कद के प्लेयर हैं दोस्तों, इनको आप डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जोश इंग्लिश एक इंपॉर्टेंट है जिनको मैंने अपनी टीम में कवर कर लिया। एरन फिंच फॉर्म अच्छा चल रहा है, आप ट्राई कर सकते हो। हंड्रेड हंड्रेड नंबर मैच रहेगा इनका ये बीबीएल का, और फॉर्म भी अच्छा है तो डेफिनेटली बढ़िया पिक। लेकिन जिस तरह का विकेट है, पेसर गेंदबाज को एडवांटेज है, तो मैं सारे के सारे पेसर गेंदबाज उनको अपनी टीम में कवर करने की कोशिश किया, तो एरन फिंच को मैं अपनी टीम में कवर नहीं कर रहा हूँ। और दोस्तों dream 11 का जो रूल है वो थोड़ा सा चेंज हुआ है कुछ दिनों के लिए, तो उसमें देखिए आप ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर्स हैं वो ट्राई कर सकते हैं। बॉलर्स अगर आपको एक ट्राई करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन ट्राई कर सकते हैं। वैसा ही मैंने यहाँ पे किया, केवल एक बैट्समैन कैम, कैम, कैमरून बैनक्रॉफ्ट को अपनी टीम में ट्राई करूँ। आप चाहो तो एस्केनाजी को भी अपनी टीम में रख सकते हो। दोनों का फॉर्म वैसे अच्छा है, दोनों ही कंसिस्टेंट बल्लेबाज हैं। Martin Guptill totally miss and hit वाले बल्लेबाज मेरी टीम में फिट नहीं बैठे। जोनाथन वेल्स 20-25 रन करते करते अपना विकेट फेंक दे रहे हैं, तो इतने इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं। अस्टन टर्नर बॉलिंग का श्योरिटी नहीं रहता, बैटिंग पांचवें नंबर पे रहता है, फर्स्ट बॉल बैटिंग करता है स्कॉचर का टीम, तब आपकी टीम में एक बढ़िया चॉइस बन सकती है, क्योंकि फिर सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते हुए ये आपको एक आधा विकेट भी निकाल के दे सकते हैं। तो फिर आप यहाँ पे अस्टन टर्नर को भी अपनी टीम में रख सकते हो बेनक्रॉफ्ट की जगह पे। ऑलराउंड सेक्शन में अस्टन अगार मैंने रखा है, क्योंकि सामने वाली टीम जो है ना दोस्तों रेनेगेड्स थोड़ा सा वीक लग रहा है, तो उस कंडीशन में हो सकता है एक आधा विकेट निकाल दे तो अपना काम करके चले जाएंगे और साथ में बैटिंग बैकअप भी दे देते हैं। अरन हरदई वन डाउन बैटिंग करने आएंगे, अपने करियर के सबसे पीक फॉर्म पे चल रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, हर मैच में रन्स करवा के देने। नीचे आते हैं विल सदरलैंड, बैटिंग बैकअप रहता है, तीन से चार ओवर का बॉलिंग रहेगा और मोस्ट ऑफ द टाइम एक दो विकेट निकाल के देने और साथ में बॉलिंग बैटिंग से भी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो वाइस कैप्टन आप ट्राई कर सकते हो। नीचे मैट क्रेचली जिनका तीन मैच में केवल दो ओवर्स अभी तक आया है, तो मतलब बॉलिंग इनको ज़्यादा नहीं मिला, केवल बैटिंग से पॉइंट देने की एबिलिटी है इनकी, तो मेरी टीम में फिट नहीं बैठे। केलापोथा अभी के लिए नहीं खेल रहे हैं भाई। बॉलिंग सेक्शन में देखिए कैन रिचर्डसन नहीं खेलने वाले हैं दोस्तों, स्क्वाड में नहीं है भाई। नीचे Andrew Tye, T Rogers, Peter Huxley, David Payne, Lance Morris और डी मूडी, सारे के सारे जो पेसर गेंदबाज हैं वो मैंने अपनी टीम में कवर कर लिए। यहाँ पे अगर बेहनदरोफ खेल जाते हैं अस्टन अगार की जगह पे, तो सीधा सीधा अस्टन अगार को आप ड्रॉप करके ड्रॉप करके आप बेहनद्रोफ को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो कुछ टीम है दोस्तों इस तरह से रहेगा, जिसमें देखिए मैंने सारे के सारे जो पेसर गेंदबाज उनको अपनी टीम में कवर किया है, लगभग आठ गेंदबाज, जिनमें कैप्टन मेरे एंड्रू टाई, वाइस कैप्टन मैंने लांस मॉरिस को रखा है। इसमें फर्स्ट बॉलिंग करता है रेनेगेड्स, तो टी रोजर्स एक बढ़िया कैप की चॉइस रहेंगे। विल सदरलैंड के साथ भी आप वाइस कैप्टनसी चॉइस में जा सकते हो और जो रिस्क टेकर हैं वो डेविड पैने को भी अपनी टीम में सीवीसी ट्राई कर सकते हो भाई। ग्रैंड लीग में आप जोश इंग्लिश को जरूर से कैप बीसी ट्राई कीजिएगा दोस्तों। अभी के लिए जो टीम अपना ये है, final team after toss after lineup मिलेगा आपको टेलीग्राम में, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से ज्वाइन कीजिएगा, या फिर सबसे ऊपर जो पिन कमेंट है वहां पर भी मैंने लिंक डाल दिया है दोस्तों, वहां से जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर से करके जाइएगा, और ये वीडियो आपने वॉच किया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं इसी तरह किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट गाइस।